Trigonometry में स्टेटमेंट्स को पढ़ के अगर आप उसकी फिगर ठीक से बना लें तो क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है। तो हम इस स्टेटमेंट को पढ़ के देखते हैं कि इसकी फिगर कैसे बनेगी। From the top of a seven metre high building, तो ये मान लो मेरे पास एक सेवन मीटर हाई बिल्डिंग है, सेवन मीटर, ठीक है। तो ये एक बिल्डिंग हो गई seven metre high. The angle of elevation कहाँ से, from the top of this building, तो इस बिल्डिंग के टॉप से angle of elevation, angle of elevation का मतलब मैं ऊपर वाली साइड कहीं पे देख रहा हूँ, तो ये मैंने जस्ट एक पॉइंट लगा लिया ताकि थोड़ी सी एक्यूरेट फिगर बन जाए, ठीक है। तो यहाँ से मैं ऊपर वाली साइड को देख रहा हूँ और मैं कहाँ देख रहा हूँ, top of a cable tower. तो यहाँ पे एक cable tower है, तो cable tower भी ग्राउंड पे ही होगा, ठीक है। इसको मान लो मैं ग्राउंड मान लेता हूँ, ये ग्राउंड हो गई और ग्राउंड पे ये cable tower है। इसको मैं स्केल से बना लेता हूँ। इसको मैं हाथ से बनाऊंगा तो थोड़ा टेढ़ा होने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो मैं थोड़ा सा सीधा रखने के लिए इसको स्केल से बना लेता हूँ, ठीक है। तो वो कहता है यहाँ से जब मैं इस cable tower के टॉप को देखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं इसके टॉप को देखता हूँ तो जो एंगल बनता है वो एंगल कितना है, सिक्सटी डिग्री। और angle of elevation, angle of elevation का मतलब ग्राउंड के साथ कितना एंगल बनता है। तो टॉप से देख रहा हूँ तो टॉप तो ग्राउंड पे है नहीं, तो फिर हम ऐसे केसेस में क्या करते हैं, ये ग्राउंड है तो ग्राउंड के पैरेलल हम लोग एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और फिर उसके साथ जो एंगल बनेगा वो मेरा एंगल ऑफ एलिवेशन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। अच्छा, आपके इंटरेस्ट के लिए बता देता हूँ, इसी लाइन को अगर आप स्ट्रेच करके सीधा खींच के नीचे लेके आओगे और इधर ग्राउंड को एक्सटेंड कर दोगे तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो सिक्सटी डिग्री का ही एंगल बनेगा, राइट। ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हो जाएंगे तो बराबर ही होंगे। तो यही एंगल ऑफ एलिवेशन का फंडा है, ठीक है। अब आगे वो क्या कहता है, and the angle of depression. अब यहीं से ही एक एंगल ऑफ depression, यानी कि मैं नीचे की साइड देख रहा हूँ, कहाँ पे, ऑफ इट्स फुट। तो यहाँ से अब मैं यहाँ पे देख रहा हूँ इस पॉइंट पे, तो ये मैं हाथ से ड्रॉ कर देता हूँ। तो यहाँ से जब मैं इसको देखता हूँ तो कहता है जो एंगल ऑफ depression बनता है, तो एंगल ऑफ depression जो है वो ये वाला एंगल होता है, ऊपर ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई इसी के साथ बनने वाला एंगल ये कितना है, forty five degree. Determine the height of the tower, तो टावर की हाइट फाइंड आउट करो, क्योंकि ये तो बिल्डिंग थी, ए बी बिल्डिंग है और इसको मैं सी डी मान लेता हूँ, तो मुझे सी डी ये लेंथ फाइंड आउट करनी है, यानी कि मुझे टावर की हाइट फाइंड आउट करनी है। देखो बड़ी सिंपल सी बात है, बिल्डिंग 90 डिग्री के एंगल पे होगी, टावर 90 डिग्री के एंगल पे होगा, ये लाइन हमने वैसे ही इसके पैरेलल ड्रॉ की, ये 90 डिग्री पे ग्राउंड के ऊपर, ये 90 डिग्री पे ग्राउंड के ऊपर, ये पैरेललोग्राम बन गई जिसमें एक भी एंगल 90 डिग्री का हो तो ये क्या होती है, रेक्टेंगल। तो ए सी।
ई बी, ये एक रेक्टेंगल बन गई, तो ये अगर सेवन मीटर है तो ये भी सेवन मीटर हो गया, ठीक है। ऑपोजिट साइड जो है रेक्टेंगल की बराबर होंगी। अच्छा, जितना ए सी होगा उतना ही बी ई भी होगा, ठीक है। अब मुझे अगर सी डी चाहिए तो सी डी का मतलब है सी ई प्लस ई डी, ठीक है। तो इसका मतलब मुझे सिर्फ ई डी फाइंड आउट करना है अब, और ई डी फाइंड आउट करने का मतलब मैं इस वाली राइट एंगल ट्रायंगल को यूज़ करूँगा, बी ई डी को। इस राइट एंगल ट्रायंगल को यूज़ करके मैं इस साइड को निकालूंगा। अब किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल गिवन हो और कोई एक साइड गिवन हो तो हम बाकी की साइड्स निकाल सकते हैं। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल में मुझे सिर्फ एंगल पता है लेकिन साइड कोई नहीं पता। अब अगर मैं बी ई निकाल लूँ, अगर मैं बी ई निकाल लूँ तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में बी ई यानी कि ये बेस पता होगा, ये एंगल पता होगा, तो मैं परपेंडिकुलर निकाल सकता हूँ। लेकिन बी ई कैसे निकालें? अब बी ई निकालने के दो तरीके हैं। दो तरीके कैसे? देखो, पहले तो अगर मैं इसको ऐसे देखूँ तो ये स्ट्रेट लाइन के ऊपर ये 90 डिग्री का एंगल, तो ये भी 90 डिग्री का एंगल होगा, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगी, राइट। ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगी। ये साइड मुझे पता है सेवन मीटर्स, ठीक है। तो इसको अगर मैं ऐसे देखूँ, अब बिल्कुल ऐसे घुमा के देखूँ, तो ये साइड मुझे पता है सेवन मीटर, ये एंगल पता है, तो ये मैं निकाल सकता हूँ बेस। चलो, अगर आपको इसमें थोड़ी कन्फ्यूजन होती है तो आप इस वाले पोर्शन को रहने दो, आप ऐसे मत सॉल्व करो, आप इसको ऐसे सॉल्व कर लो। मैंने आपको ये बताया था कि जो एंगल ऑफ depression होता है वही एंगल ऑफ elevation भी बनाता है नीचे, राइट। ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होते हैं तो ये बराबर होते हैं। तो ये 45 डिग्री है तो ये भी 45 डिग्री होगा, और ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट। इसमें मुझे ये साइड ऑलरेडी पता है सेवन मीटर्स, तो इसको यूज़ करके मैं ए सी निकाल लूँगा, और जितना ए सी होगा उतना ही बी ई भी होगा। तो मैं यही करता हूँ, पहले मैं ए सी निकाल लेता हूँ इसको यूज़ करके। तो इसको मैं थोड़ा सा क्विकली करूँगा इस बार, ठीक है। Let A B be the building and C D be the tower, ठीक है। अब बाकी चीज़ें मैंने सारी इसी पे लिख दी हैं। Now in right angled triangle B A C, B A C, तो मैं क्विकली कर रहा हूँ कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री ये कितना आ जाएगा, टेन फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा परपेंडिकुलर ओवर बेस। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, पहले साइन फिर कॉस फिर टेन, तो टेन का मतलब परपेंडिकुलर ओवर बेस, तो मुझे परपेंडिकुलर और बेस के साथ ही डील करना है, तो इसलिए मैंने टेन का फॉर्मूला लगाया। Tan forty five is A B perpendicular और बेस है ए सी। तो एक और कॉमन सेंस लगा सकते हो आप, ये साइड भी सेवन मीटर ही आएगी, क्यों?
ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एंगल 45 डिग्री, तो ये भी 45 डिग्री ही होगा, राइट, क्योंकि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। तो ये 90, ये 45, तो ये 45 निकलेगा, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाएगी। तो इसका मतलब ये साइड इसके बराबर हो जाएगी और ये साइड इसके बराबर, तो यानी कि एक तरह से एक स्क्वायर बन जाएगा यहाँ पे। पर मैं सॉल्व कर देता हूँ। अब ए बी कितना है, ए बी हमें गिवन है 7 और ए सी मुझे निकालना है। टेन 45 डिग्री की वैल्यू 1, टेबल का लिंक दे रहा हूँ, देख लेना इसको याद कैसे रखते हैं। Is equal to seven over A C which implies A C is equal to seven metres. तो वही बात हुई, ए सी इसके बराबर आ गया। अब जितना ए सी है उतना ही B E. Now B E is equal to A C, क्यों? Because A B E C is a rectangle, ठीक है। तो ये रेक्टेंगल तो है ही है, इनफैक्ट ये अब स्क्वायर भी बन गया है, बट आप रेक्टेंगल लिख सकते हो, ठीक है, इट इज़ ए रेक्टेंगल, तो इसकी ऑपोजिट साइड बराबर होगी। दिस इम्प्लाइज बी ई, वो भी कितना हो गया, 7 मीटर्स। तो अब ये साइड आ गई मेरे पास, ये भी 7 मीटर्स, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ये साइड हो गई 7 मीटर्स। तो अब मैं ऊपर वाली ट्रायंगल को यूज़ करके ई डी निकाल लेता हूँ। So in right angled triangle B E D, तो ऊपर वाली बी ई डी इस ट्रायंगल को मैं लेता हूँ। तो इसमें भी परपेंडिकुलर और बेस के साथ मुझे डील करना है। परपेंडिकुलर और बेस के साथ डील करो तो फिर से टेन का फॉर्मूला लगेगा। टेन एंगल कितना है, टेन सिक्सटी डिग्री, तो टेन सिक्सटी डिग्री इज परपेंडिकुलर यानी कि डी ई और बेस यानी कि बी ई, तो डी ई मुझे निकालना है और बी ई अभी अभी हमने 7 मीटर्स निकाला। This implies tan 60 degree की value square root three is equal to D E over seven, which implies D E कितना हो गया, seven into square root three इतने मीटर्स। और अब फाइनली सी डी हमें निकालना है। Now C D, C D कितना है, C E plus E D, और सी ई कितना है, सी ई ए बी के बराबर है, वो है 7 प्लस ई डी मैंने अभी अभी निकाला 7 स्क्वायर रूट थ्री, तो this implies seven into one plus square root three इतने मीटर्स इज द आंसर. तो ये इस टावर की हाइट हो गई, right. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.